हेल्फफुल की तुमश्या बिल्कुल दूर हो जाएगी बहुत हेलो गाईज वेलकम बैक मानी बीटी पाला चैनल जैश्री शाम गाईज तो आप सभी की रिक्वेस्ट पर मैं बहुत ही अमेजिक और आपके लिए हेल्फफुल वीडियो लेके आएगी जिसके अंदर आपकी हेल्फुल की तुमश्या बिल्कुल दूर हो जाएगी बहुत सारे कॉमेंट्स आयों मुझे की हेल्फुल बहुत ज्यादा हो रहा है इस मोसम में तो मैं उसके अपोर्डिंग आपके लिए बहुत अच्छ एक वीडियो को देखो और आपको अपने घर में एक रेसिपी क्रियेट कर रही है तो फुल वीडियो आपको देखनी पड़ेगी और हेल्फुल की समश्या बिल्कुल खतम हो जाएगी तो मैं बता देती हूं आपको क्या का शामगरिया इसमें यूज होनी है पांसे साथ चीज हो जाएगा इस किया एक गए आप क्या प्रूषा कि हम से ङूज है क्या हमारे लिए अच्छा है क्या पता हो क्या बहूं की वेर्चाव करती है तो ऐसे ही आप अपने घर में जो बनाते हो खाते वो वेस्ट है बाहर पर वीषुषणों राभी यूज है यही वेल आपको ब 500 ml आप इसमें बना सकते हो और पुल खर्चा होगा आपका दोस्टों से 300 रुपे बास नोर्मल तो गाइस हमने जो चीजें यूज करी है वह मैं बता देती हूं आपको हमने क्या गाई यूज किया इसके अंदर सबसे पहले लिया हमें ओनियन उसके बाद हमने लिया इसके अं आपने देखी लिया है ओनियन है यहां पर हमारा महसून है अद्रक है कलोंजी है और मेथी है कड़ी बता है यह सब प्रोडेक्ट को हम कैसे इसको में शिर बनाएंगे वह सब आप कंटीनु वीडियो में देखो गाईस तो चलो इसको क्रिएट करते हैं और एक अच्छा सा बनाते हैं और इसे साथ साथ आपको रिजल्ट भी दिखाते हैं हाथ में इसकी मसाज करने भी बताओंगे तो फुल व्यूडियो जरू देखना चलो गाईस इसी तरह से आपको एक खुला बरतन लेना है आपकड़ाई भी ले सकते हो इसके अंदर एड़ करेंगे हमारा को क इसके अंदर हमें एड़ करने वाले हैं इसके अंदर इसके अंदर और इस तरह से आपने जो मेरा यह था हाफ केजी था शायदी पांसो एम्मेल ठीक हैं इसके अंदर डाल दे हैं इसी तरह से इसको फाल का सा थोड़ा सा गरम होने देते हैं तोड़ा सा उसके बाद हम क्या करेंगे इसके अंदर डालते रहेंगे इस तरह से जाएं यह लोगों पड़ी पक्ता को लोगा समय साइज दाले हैं आप ऐसे भी डाल सकते रहें कर लें और जब तक यह बुन के बिल्कुल सुनेरा नहीं हो जाता तब तक इसको ऐसे ही इसके अंदर ड्रिप करेंगे और इसको पहुने देंगे कर लेंगे कम लेकम इसको लगेगी बीस से पचेशने तो गाइस जब सक इसको ऐसे ही हम रड़े देड़ी इसको रड़े कर लिया है आप इस वर्तल में रिकाल लेंगे इसको झाल पाल में रड़ा कर लेंगे इसको कर ले OUT दो घर दोर कर ले आड़े इसको राल दोग़े मैंत in करने दो कर 1 लेकरोबे ओर अवरे कर ले दो हैlockबे जब आग कर देंटनेंगे मेरा जो ओयल है वो बनके रैडी है और मैं इस को लेके जारी हो अपसेलोल पे और वहां दिखाऊंगे आपको ऐल वसाइज यह ओल्मोस्ट तीन सीसी पर जाएंगी तो हमारा पंद्रास होगा वेल अमने रैडी कर लिया कुल कुल थर्ट तीन सो रुपे के अंदर हमने रैडी किया है पंद्रा से दो हजाज रुपे का एक वेल जो कि आप देख रहे हो और इसकी मसाज में आप गरा ले थी और इसके रिजल्टे भी आपको मैं इसको मैं स्टोरेज करके रखना है मिनको दो से तीन दिन के लिए लेकिन म में आप जी कोई मसाज कराई कि मुझको बहुत जदा मीड हो लेकि मसाज की तो मैं असी कराऊ इसको बढ़ाने या बाद इसको दो दिन स्टोर करके रखना है उसके बाद आपको इसके इसके अपने एसके अंदर पर यूज कर ले रहा है इस ओयल को गाईज को बच्चा कोई कर सकता है इसमें कोई कंडिशन नहीं है कि किसे इस तक का ही बंदा इसको यूज कर सकता है और यह हुआ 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 है हुआ है हुआ है झाल झाल हुआ है झाल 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 झाल